question no.5 में हमें given है y equal to x की power 3 log x हमें second order derivative find करा, सबसे पहले मैं इसका first order derivative find करा, तो लिखेंगे differentiation with respect to x y का differentiation केतना हो जाएगा, dy upon dx और यहाँ पर हम लिखेंगे d upon dx, x cube log x तो देखेंगे यहाँ पर हमारा यह दो term की multiplication हो रही है, पहला term हमारा केतना है x की power 3, दूसर term हमारा क्या है, log x हम multiplication में लाजूल लगाएंगे, पहले term हमारा x की power 3 ऐसा कैसी रहे जाएगा, हम differentiation की से करेंगे, log x का differentiation होता, 1 upon x, प्लस का साइन, अब हमारा log x ऐसी हो जाएगा, x की power 3 का differentiation करतेंगे, देखें, power जो होती, x की power 3, 3 power कहां जाएगे, बाहर जाएगे, और एक power कम हो जाएगे, अब हम इसे solution कर जाएगे, कितना जाएगे, x की power 2, प्लस, यह कितना हो जाएगा, यह हमारा log x, और यह multiplication हो जाएगे, इसकी 3 x की power 2 से, अब देखे, यह हमारा dy upon dx हो गया, इसमें भी आप देखे, हम common भी ले सकते हैं, यह जाएगा, x की power 2, तो यहां कितना बचे जाएगा, 1, और यहां कितना जाएगा, 3 log x, यह हमारा पहला टम, यह हमारा दूसरा टम, यह यह हमारा dy upon dx था, अब मैं दूबारा इसका differentiation find, find कर लेंगे, लिखेंगे, differentiation with respect to x, तो देखे, dy upon dx का differentiation कितना जाएगा, d2y upon dx2, देखे, पहला टम हमारा किया था, x की power 2, वो तो ऐसा कैसी रह जाएगा, differentiation हम किसका करेंगे, d upon dx, 1 plus 3 log x का, plus 1 plus 3 log x हमारा, ऐसी रह जाएगा, differentiation हम किसका करेंगे, x की power 2 का, यहाँ पर हम लिखेंगे x की power 2, differentiation देखे, बन का कितना हो जाएगा, 0 plus 3 हमारा ऐसा कैसी रह जाएगा, log x का जाएगा, 1 upon x, 3 constant आ ऐसी हो क्या, log x का, 1 upon x plus, 1 plus 3 log x हमारा टम ऐसी रह जाएगा, यह हमारा differentiation x की बाबार 2 का, power देखे, मैं बाहर देखे, और एक power कम कर देखे, 2 में से कम किया, 1 हो गई, यह हमारा differentiation हो जाएगा, देखे, यहाँ पर हमारा सिर्फ कितना हो जाएगा, 3 upon x, और यह 0 तो हट जाएगा, x से एक x कैसल हो जाएगा, जब हमें multiply करूंगा, कितना जाएगा, 3 x plus, 2 x की multiply इस से की, कितना जाएगा, 2 2 x, 2 x की multiply से करें, कितना जाएगा, 6 x log x, देखे, 3 to 5 x plus, 6 x log x, यह हमारा d2 upon dx2 हो जाएगा, आप चाहो तो इसमे x भी common दे सकते हैं, तो यह हमारा हो जाएगा, 5 plus 6 log x, और यह हमारा d2 upon dx2 है,